दोस्तों, एक न्यू वीडियो में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। अगर आपके youtube channel पर भी अभी तक 1000 Subscribers का क्राइटेरिया कंप्लीट नहीं हुआ है, आपने कई सारे तरीकों का यूज किया है, कई सारी ट्रिक्स का आपने यूज किया और कई सारी एप्लीकेशंस का भी आपने यूज किया है, लेकिन फिर भी आपके youtube channel पर अभी तक भी 1000 Subscribers कंप्लीट नहीं हुए हैं। आपने जिन भी तरीकों का यूज किया उन तरीकों के माध्यम से जो भी Subscribers आपके youtube channel पर इंक्रीज हुए थे सभी बाद में डिक्रीज हो गए, सभी बाद में ड्रॉप हो गए। अगर आपकी भी यही प्रॉब्लम है, यही समस्या है, तो यह वीडियो स्पेशली आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे तरीके के बारे में, एक ऐसी ट्रिक के बारे में जानकारी देने वाला हूं जिसके माध्यम से, जिसकी मदद से आप अपने किसी भी youtube channel पर ओनली एक घंटे के अंदर 1000 Subscribers का क्राइटेरिया आसानी से कंप्लीट कर सकते हो। यही नहीं दोस्तों, मैं आपको यह भी बताने वाला हूं किस तरह से आप अपने Subscribers को ड्रॉप होने से रोक सकते हो, डिक्रीज होने से रोक सकते हो। तो हमेशा की तरह दोस्तों आज की ये वीडियो भी इंटरेस्टिंग होने के साथ साथ नॉलेजफुल होने वाली है। आप इस वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे youtube channel को subscribe नहीं किया है तो इसी तरह की इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियो के लिए आप हमारे youtube channel को subscribe कर कर बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिए, जिससे कि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस इंटरेस्टिंग तरीके के बारे में, इस इंटरेस्टिंग ट्रिक के बारे में, जिसके माध्यम से आप सिर्फ एक घंटे के अंदर अपने किसी भी youtube channel पर 1000 Subscribers का क्राइटेरिया आसानी से कंप्लीट कर सकते हो। और साथ में हम ये भी जानेंगे किस तरह से हम अपने Subscribers को डिक्रीज होने से, ड्रॉप होने से रोक सकते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। आपने बहुत सारी ऐसी वीडियो को वॉच किया होगा जहां पर आपको बताया गया है आप किसी एप्लीकेशन से, किसी वेबसाइट से या फिर सब फॉर सब के माध्यम से Subscribers इंक्रीज मत कीजिए। अगर आप ऐसा करते हो तो आपका youtube channel मोनेटाइज नहीं होगा। अगर आपने भी कोई इस प्रकार की वीडियो वॉच की है तो मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, आप चाहे जिस मर्जी तरीके से स्टार्टिंग के 1000 Subscribers कंप्लीट करिए, आपका youtube channel 100% मैं श्योरिटी के साथ कह सकता हूं मोनेटाइज हो जाएगा। लेकिन यहां पर एक बात याद रखिए, जब भी आप अपने youtube channel को मोनेटाइजेशन के लिए भेजोगे तो उस समय आपके youtube channel पर 1000 Subscribers कंप्लीट होने चाहिए। ऐसे Subscribers नहीं होने चाहिए जो मोनेटाइज होने के बाद ड्रॉप हो जाएं। अगर आपके Subscribers मोनेटाइज होने के बाद 1000 से कम हो जाते हैं तो आपके youtube channel को दोबारा से डीमोनेटाइज कर दिया जाएगा। इसलिए अगर आपके माइंड में भी कोई इस प्रकार का भ्रम है, आप किसी एप्लीकेशन से, किसी वेबसाइट के माध्यम से या फिर सब फॉर सब के माध्यम से Subscribers इंक्रीज करोगे तो आपका youtube channel मोनेटाइज नहीं होगा। तो इस भ्रम को निकाल दीजिए। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा, यूट्यूब सिर्फ आपके कंटेंट को देखता है, आपके वीडियो की क्वालिटी को देखता है। जो कुछ आप वीडियो में एक्सप्लेन कर रहे हो वो यूट्यूब देखता है। अगर आपके वीडियो की क्वालिटी अच्छी होगी, आपका एक्सप्लेन करने का तरीका बहुत अच्छा होगा, तो आपकी वो वीडियो 100% वायरल होगी, उस वीडियो पर बहुत ज़्यादा व्यूज आएंगे, जिससे आपके youtube channel पर ऑर्गेनिक तरीके से भी Subscribers आ जाएंगे। तो इसलिए दोस्तों मैं कहना चाहूंगा, स्टार्टिंग के 1000 Subscribers चाहे आपको जो मर्जी तरीका अप्लाई करना पड़े आप कंप्लीट कर लीजिए। उसके बाद 4000 घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट करने के बाद अपने youtube channel को मोनेटाइज करा सकते हो। लेकिन आपको यहां पर यह ध्यान रखना है, मैं बार-बार फिर से रिपीट कर देता हूं, जो भी Subscribers आप अपने youtube channel पर इंक्रीज करोगे वो बाद में ड्रॉप नहीं होने चाहिए, डिक्रीज नहीं होने चाहिए। अगर ऐसा होता है तो आपके youtube channel को दोबारा से यूट्यूब डीमोनेटाइज कर देगा। तो उम्मीद है दोस्तों अगर इस प्रकार का कोई भ्रम आपके माइंड में चल रहा था तो वो दूर हो गया होगा। तो चलिए दोस्तों अब हम जानते हैं उस इंटरेस्टिंग तरीके के बारे में जिसके माध्यम से आप ओनली एक घंटे के अंदर 1000 Subscribers कंप्लीट कर सकते हो। दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को आप कंप्लीट वॉच कीजिए। अगर आप अपने youtube channel पर सिर्फ एक घंटे के अंदर 1000 Subscribers कंप्लीट करना चाहते हो, अगर आप वीडियो को कंप्लीट वॉच नहीं करते हो तो हो सकता है Subscribers तो इंक्रीज हो जाएं, लेकिन बाद में सभी Subscribers ड्रॉप हो जाएंगे। फिर आप कमेंट करोगे मेरे Subscribers ड्रॉप हो गए। इसलिए मैं कहता हूं आप वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिए, तभी आपकी प्रॉब्लम का कंप्लीट सॉल्यूशन आपको मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा जिस एप्लीकेशन के बारे में या फिर जिस वेबसाइट के बारे में मैं आपको इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूं, हो सकता है आप में से बहुत सारे लोग उस एप्लीकेशन के बारे में, उस वेबसाइट के बारे में पहले से ही जानते हो और आप में से बहुत सारे लोगों ने उस वेबसाइट का, उस एप्लीकेशन का पहले भी यूज किया हो, लेकिन आपके Subscribers मैं 100% दावे के साथ कह सकता हूं इंक्रीज होने के बाद डिक्रीज हो गए होंगे। लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आपके Subscribers डिक्रीज नहीं होंगे, ये मेरी गारंटी है। तो यहां पर आपको सबसे पहले अपने youtube channel के यूआरएल को कॉपी करना है। यहां पर दोस्तों आप देख पा रहे हो मेरे मोबाइल फोन की स्क्रीन को। यहां पर मैं यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करता हूं। यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद यहां पर आपको अपने youtube channel के लोगो पर क्लिक करना है। उसके बाद योर चैनल पर आपको क्लिक करना है। योर चैनल पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद शेयर पर क्लिक करना है और यहां से आपको अपने youtube channel के लिंक को कॉपी करना है। अब यहां पर दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आप अपने youtube channel के लिंक को यहां से कॉपी करते हो तो आपका ये लिंक उस वेबसाइट में, उस एप्लीकेशन में काम नहीं करेगा। तो फिर कौन सा यूआरएल और कौन सा लिंक काम करेगा, तो इसके लिए आपको बताना चाहूंगा, आपको जाना है अपने मोबाइल फोन के क्रोम ब्राउजर में। क्रोम ब्राउजर में जाने के बाद यहां पर आपको वाईटी स्टूडियो को ओपन करना है। वाईटी स्टूडियो को आप किस तरह ओपन कर सकते हो तो मैं आपको बताना चाहूंगा, यहां पर आपको टाइप करना है स्टूडियो डॉट यूट्यूब डॉट कॉम, ये आपको कंप्लीट टाइप करना है। उसके बाद आपको सर्च करना है। जैसे आप यहां पर सर्च करोगे डायरेक्ट आपका वाईटी स्टूडियो आपके मोबाइल फोन के क्रोम ब्राउजर में यहां पर ओपन हो जाएगा। आप देख पा रहे हो यहां पर मेरा एक न्यू youtube channel है, इसका वाईटी स्टूडियो यहां पर क्रोम ब्राउजर में ओपन हो चुका है। यहां पर ओपन करने के बाद अब आपको यहां पर जाना है कस्टमाइजेशन वाले ऑप्शन में और यहां पर आपको बेसिक इन्फो पर क्लिक करना है। बेसिक इन्फो पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्लाइड करना है। यहां पर आपको चैनल यूआरएल, ये वाला यूआरएल आपको यहां से कॉपी करना है। जो मैंने पहले आपको कॉपी करना सिखाया था वो यूआरएल एक्चुअल में उस वेबसाइट में काम नहीं करेगा जिस वेबसाइट के बारे में मैं आपको इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूं। तो सबसे पहले तो आपको अपने youtube channel का यूआरएल या फिर लिंक हम इसको बोल सकते हैं, आपको यहां से कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपको अगेन क्रोम ब्राउजर में जाना है और यहां पर आपको जिस वेबसाइट को ओपन करना है उस वेबसाइट का नाम है my tools town. My tools town, जैसा कि मैं ऑलरेडी कह चुका हूं, आप में से बहुत सारे लोग इसके बारे में पहले से जानते होंगे और आप में से बहुत सारे लोगों ने इसका यूज भी किया होगा। लेकिन ये भी मेरी 100% गारंटी है, जिन्होंने भी इसका यूज किया है, जो भी Subscribers आपके youtube channel पर इंक्रीज हुए थे वो सभी बाद में डिक्रीज हो गए। लेकिन जो तरीका मैं आपको बताऊंगा इस तरीके के माध्यम से आपके Subscribers डिक्रीज नहीं होंगे। तो यहाँ पर आपको इस वेबसाइट को ओपन करना है। जैसे आप इस वेबसाइट को ओपन करोगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको नीचे स्लाइड करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा free YouTube likes and subscribers, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद एक ऐड आएगा, इसको आपको स्किप कर देना है। इसको स्किप करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हो, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा enter YouTube channel link and channel ID. तो यहाँ पर आपको वो लिंक पेस्ट करना है जो लिंक हमने क्रोम ब्राउजर में जाकर वाईटी स्टूडियो को ओपन करने के बाद कॉपी किया था। तो यहाँ पर मैं अपने लिंक को पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ पर आप देख पा रहे हो मैंने यहाँ पर चैनल सर्च पर क्लिक किया और ये लिंक यहाँ पर काम कर रहा है और यहाँ पर माई टूल्स टाउन का डैशबोर्ड ओपन हो चुका है। यहाँ पर दोस्तों आपको कई सारे ऑप्शन मिलेंगे, dashboard, earn credit, boost profile और व्यू प्रमोशन। यहाँ पर आपको सबसे पहले अर्न क्रेडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको कुछ क्रेडिट फ्री में अर्न करने हैं। यहाँ पर आपको एक भी पैसा खर्च करने की जरूरत नहीं है। आप फ्री ऑफ कॉस्ट अपने youtube channel पर एक घंटे के अंदर 1000 Subscribers आसानी से कंप्लीट कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको अर्न क्रेडिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे स्लाइड करना है। यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे हो एक चैनल को अगर आप यहाँ पर क्लिक करके subscribe करोगे तो आपको 2 क्रेडिट पॉइंट मिलेंगे। इसी तरह एक लाइक का एक क्रेडिट पॉइंट। यहां पर आपको सिंपली subscribe वाले बटन पर क्लिक करना है, लेकिन उससे पहले जो नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा settings automatically verify promotion when popup window closes, इसको आपको ऑन कर देना है। उसके बाद आपको subscribe पर क्लिक करना है। subscribe पर क्लिक करने के बाद आप यहां पर सीधा यूट्यूब में रिडायरेक्ट हो जाओगे और यहां पर आपको tap here to like follow and then come back, close this window to get credit, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहां पर यूट्यूब ओपन हो चुका है और यहां से आपको जो भी youtube channel आपके सामने आएगा इसको subscribe करना है। subscribe करने के बाद आपको मिनिमम यहां पर 10 सेकंड के लिए वेट करना है, 10 सेकंड आपको रुकना है। उसके बाद आपको सिंपली यहां से बैक करना है। तो अभी हम यहां पर 10 सेकंड का वेट कर लेते हैं। यहां पर दोस्तों आप देख पा रहे हो वेरिफिकेशन सक्सेसफुली 2 क्रेडिट एडेड। तो इस तरह से अगर आप एक चैनल को यहां पर subscribe करते हो तो 2 क्रेडिट पॉइंट आपके अकाउंट में यहां पर ऐड हो जाएंगे, एक लाइक का एक क्रेडिट पॉइंट यहां पर ऐड हो जाएगा। तो इस तरह से आप यहां से अनलिमिटेड क्रेडिट यहां से अर्न कर सकते हो और उसके बाद आप अपने youtube channel को यहां पर प्रमोट कर सकते हो। तो प्रमोशन आप किस तरह कर सकते हो उसके बारे में हम जान लेते हैं। इसके लिए आपको ऊपर की साइड स्लाइड करना है और यहां पर आपको बूस्ट प्रोफाइल पर क्लिक करना है।
बूस्ट प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे यहाँ पर आना है और यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे हो एक like, one like is equal to one credit. एक लाइक का एक क्रेडिट पॉइंट यहाँ पर कटेगा। एक लाइक लेने के लिए आपको एक क्रेडिट पॉइंट यहाँ पर खर्च करना पड़ेगा। यहाँ पर आपको सबसे पहला ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट प्रमोशन टाइप, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ से आप लाइक्स और Subscribers दोनों आप अपने youtube channel पर इंक्रीज कर सकते हो, बढ़ा सकते हो। तो यहाँ पर अभी हम Subscribers वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन आएगा youtube channel नेम। जिस भी लिंक से आपने इस वेबसाइट को ओपन किया होगा उस youtube channel का नाम यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगा। और यहाँ पर आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा नंबर ऑफ Subscribers. जितने भी Subscribers आप अपने youtube channel पर इंक्रीज करना चाहते हो उतने नंबर ऑफ Subscribers यहां पर आपको फिल करने हैं। तो मेरे पास अभी सात क्रेडिट पॉइंट है, तो यहां पर मैं अभी तीन Subscribers फिल कर देता हूं। छह क्रेडिट पॉइंट की यहां पर मेरे को अभी रिक्वायरमेंट है। उसके बाद आपको ऐड प्रमोशन पर क्लिक करना है। यहां पर दोस्तों आप देख पा रहे हो promotion added successfully, your promotion will be complete in next few hours, click here to view your promotion. Click here पर क्लिक करके आप ये चेक कर सकते हो जो भी आपने ऑर्डर लगाया है उसका क्या प्रोसेस है, वो अभी कंप्लीट हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो यहाँ पर आपको व्यू प्रमोशन पर क्लिक करना है। व्यू प्रमोशन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हो मैंने यहाँ पर तीन Subscriber का ऑर्डर लगाया था और अभी यहाँ पर ये इन प्रोग्रेस है। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो, इसकी स्पीड को बूस्ट कर सकते हो। इसके लिए आपको यहाँ पर कुछ और क्रेडिट पॉइंट की रिक्वायरमेंट होती है। तो इस तरह से आप यहाँ से अपने youtube channel पर Subscribers इंक्रीज कर सकते हो। अब दोस्तों जो आपके सामने सबसे बड़ा क्वेश्चन था, आपके Subscribers ड्रॉप हो जाते हैं, तो मैं आपको बताना चाहूंगा अगर आप इस वेबसाइट के माध्यम से अपने youtube channel पर Subscribers इंक्रीज करना चाहते हो तो यहां पर जब भी आप ऑर्डर लगाओ तो आपको यहां पर मैक्सिमम पांच Subscribers का ही ऑर्डर लगाना है एक बार में, उससे ज्यादा Subscribers का आपको ऑर्डर नहीं लगाना है। अगर आप पांच पांच कर कर यहां पर ऑर्डर लगाओगे तो आपके Subscribers मैक्सिमम दो से तीन परसेंट ड्रॉप होंगे। ये मैंने यूज किया है तभी आपको मैं बता रहा हूं। अगर आप यहां पर एक हजार Subscribers, हंड्रेड Subscribers, पांच सौ Subscribers इस तरह का ऑर्डर लगाते हो तो डेफिनेटली आपके youtube channel पर Subscribers ड्रॉप होंगे। लेकिन आप यहां पर मैक्सिमम पांच Subscribers का ऑर्डर लगाते हो तो आपके youtube channel पर बहुत कम मिनिमम मात्रा में Subscribers ड्रॉप होंगे। जैसे कि अगर आपने इस तरीके से सौ Subscribers इंक्रीज किए हैं तो उसमें से चार से पांच Subscribers ही यहां पर ड्रॉप होंगे, डिक्रीज होंगे। तो आपको पांच पांच Subscribers का यहां पर ऑर्डर लगाना है। उसके बाद आपको डेफिनेटली अपनी उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिल जाएगा जो प्रॉब्लम थी Subscribers ड्रॉप होने वाली। तो उम्मीद है दोस्तों आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। इसी तरह की इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियो के लिए आप हमारे youtube channel को subscribe कर कर बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिए, जिससे कि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों फिर से एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।